हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम Lucky Khandelwal है। आज मैं आप सभी लोगों के साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो डिस्कस करूंगा, जिसमें हम SSC CPO 2019 में रीजनिंग के जितने भी क्वेश्चंस आए हैं उसमें से हमने कुछ बहुत ही डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस उठाए हैं जो कि नंबर सीरीज़ से रिलेटेड थे और कोडिंग डिकोडिंग से रिलेटेड थे। तो आज ये हम सारे क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। टोटल मिला के छः शिफ्ट में ही हुआ था ये पेपर और हमने अराउंड 50 क्वेश्चंस, 50 बेस्ट क्वेश्चंस उठाए हुए हैं। अगर आप देखें तो ये है आपके सामने पहला क्वेश्चन जो कि है नंबर सीरीज़ का। 17 से हम गए 51 पर, तो पहले हमने करा इंटू का 3, फिर हमने करा 51 से हम गए 58 पर, तो आपने क्या करा प्लस का 7। अब 58 से आप गए 116, 58 इंटू टू होता है आपका 116, तो ये हुआ इंटू टू, फिर 116 में प्लस करा आपने 7। तो इसमें आपको सीरीज समझ में आएगी कि पहले आपने इंटू थ्री करा, फिर प्लस सेवन करा, फिर इंटू टू करा, फिर प्लस सेवन करा। तो नेक्स्ट टर्म आप अपने आप समझ सकते हैं वो होगा इंटू वन। अब 123 से आप गए 123 पे, ये तो आया इंटू वन, हमें समझ में आया। अब नेक्स्ट टर्म में क्या होगा, प्लस का सेवन, तो 123 प्लस सेवन हो जाएगा आपका 130, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका आंसर ऑप्शन नंबर सी। इस तरीके के लॉजिक आपको समझना बहुत ज़रूरी होगा, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि मतलब इसमें आप माने कि सेम लॉजिक्स लगे, मतलब पूरा इंटू वाला हो या डिवाइड वाला हो, उसमें इंटू प्लस वाला भी हो सकता है, इंटू माइनस वाला लॉजिक भी हो सकता है। मतलब यहाँ पे जैसे इंटू थ्री था, यहाँ पे प्लस सेवन था, यहाँ पे प्लस की जगह माइनस वाली सीरीज़ भी पॉसिबल है। नेक्स्ट अगर आप देखें तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि ये है क्यूब, इसमें से आपको यहाँ पर आठ टर्म दिए गए हैं और आपको एक टर्म निकालना है। अब इसमें अगर आप देखें तो ये है ग्यारह और पाँच और आपको पहुंचना है बहत्तर तक। अब बहत्तर जैसे ही आपको दिखा, आपको लगा कि बहत्तर होता है या तो ट्वेल्व इंटू सिक्स या थर्टी सिक्स इंटू टू या फिर ट्वेंटी फोर इंटू थ्री, ठीक है। ये हैं बहत्तर की कुछ पॉसिबिलिटीज़। अब अगर हम ये हमारे दोनों नंबर्स को देखें तो ये है ग्यारह और ये है पाँच, तो मतलब जो हमारे सबसे पास वाले हैं नंबर्स वो हैं बारह और छः। मतलब यहाँ पर जो दो नंबर्स आपको दिए गए हैं उनमें आप प्लस वन कर देंगे और फिर उसका मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको रिजल्ट तक आप पहुँच जाएंगे। अब सिमिलरली हम ये देखें सेकंड वाला ये है आठ, तो इसको कर दिया हमने नौ, और ये है छः, तो इसको कर लिया हमने सात, तो नाइन इंटू सेवन आया आपके पास सिक्सटी थ्री। तो ये हमारा जो है लॉजिक ये हमने समझ लिया कि जो भी ये दो नंबर्स हैं इनमें प्लस वन करके आपको मल्टीप्लाई करना है। अब हम जाते हैं यहाँ पर, यहाँ पे है सात, तो यहाँ पे हमने करा प्लस का वन, तो ये आया आठ।
आठ में हमने कुछ नंबर का मल्टीप्लाई करेंगे, आठ इंटू एक्स, तो आप पहुँचेंगे फोर्टी एट तक। तो आपकी जो एक्स की वैल्यू निकल के आई वो आई सिक्स, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको ऑप्शन में सिक्स भी मिलेगा, वो आपको नहीं लगाना है। यहाँ पे हम जो वैल्यू है उसमें हम प्लस वन करेंगे तो यहाँ पे जो आएगी वैल्यू उसमें हम इस वैल्यू का माइनस वन करके लिखेंगे, तो ये होगा सिक्स माइनस वन, तो कि सही आंसर होगा आपका फाइव। तो यहाँ पे हम लिखेंगे फाइव, जो कि है आपका ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है। इस तरीके के लॉजिक्स भी आपको समझना होगा कि डायरेक्टली मल्टीप्लाई वाला टर्म आपको नहीं मिलेगा, या तो यहाँ पे आपको प्लस वन प्लस टू मिल सकता है या फिर माइनस वन माइनस टू मिल सकता है। इस तरीके से आपको पॉसिबिलिटीज़ और आने वाले जो हैं एसएससी के एग्ज़ाम्स उनमें इस तरीके की पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं। नेक्स्ट अगर आप देखें तो ये है आपका एक कोडिंग DECODING का क्वेश्चन। इसमें आपसे पूछा गया है कि ये कोड है टू सिक्स फाइव है इसका कोड और वन एट सेवन है इसका कोड, टू फोर एट है इसका कोड। आपको कोड निकालना है फोर का, ठीक है। अब अगर आप फोर के कोड को ध्यान से देखें, सबसे पहले हम देखते हैं टू सिक्स फाइव, इसमें फोर नहीं है, मतलब जो पी एन एच है इसका कोड फोर नहीं हो सकता। अब हमने देखा कि पी एन एच, पी है और एन है, मतलब यहाँ पे क्योंकि फोर नहीं है तो पी एन एच में से फोर का कोड इनमें से कुछ भी नहीं हो सकता, तो हमने दो ऑप्शंस को हटा दिया, ठीक है। नेक्स्ट आपने देखा one eight seven, one eight seven में भी आप देखें फोर का कोड नहीं है, तो फोर मतलब ओ एक्स बी कुछ भी नहीं हो सकता, ओ, ओ इसमें नहीं है, एक्स नहीं है, बी नहीं है, तो बी हमने हटा दिया। नेक्स्ट आप देखें two four eight, two four eight में है एन यू बी. अब जब आपने तीन ऑप्शंस को हटा दिया है तो आपके पास सिर्फ एक ऑप्शन बचा है, वो डेफिनेटली आपका सही आंसर होगा, ठीक है। अब ये शायद कुछ लोगों को समझ में नहीं आया होगा, मैं इसको आपको एक बार दोबारा समझा देता हूँ। इसमें हम यूज़ करेंगे ऑप्शन एलिमिनेशन का तरीका, क्योंकि अगर हम इसको सॉल्व करने जाएंगे तो इसमें बहुत टाइम लग सकता है, ठीक है। इसमें हमने सबसे पहले देखा कि यहाँ पे है आपके पास टू सिक्स फाइव, ठीक है, और हमें से कोड पूछा गया है फोर का, मतलब इसमें फोर नहीं है तो मतलब जो पी एन एच है इनमें से किसी का भी कोड फोर नहीं हो सकता। तो अब हम ऑप्शन में देखेंगे कि पी एन एच में से हमारे पास क्या-क्या है। हमारे पास पी है, हमारे पास एन है, तो ये डेफिनेटली फोर का कोड नहीं हो सकता, तो हमने दो ऑप्शन हटा दिए। नेक्स्ट हमने देखा वन एट सेवन, इसमें भी फोर नहीं है, मतलब ओ एक्स बी इन तीनों में से किसी का भी कोड फोर नहीं हो सकता। अब ओ एक्स बी में से बी यहाँ पर है तो ये बी हमने हटा दिया। अब इस तरीके से हमने तीन ऑप्शंस को हटा दिया, हमारे पास सिर्फ एक ऑप्शन बचा जो कि हमारा सही आंसर डेफिनेटली होगा, तो इसको आप सही आंसर लगा देंगे, ठीक है।
नेक्स्ट आप देखें, ये है सीरीज़। ओके, इसमें जैसे आपसे ये सेकंड नंबर का टर्म पूछा गया है तो इसमें हम सीरीज़ यहाँ से शुरू करेंगे। दस से हम गए तीस पर तो इंटू थ्री गया, तीस से नब्बे पर इंटू थ्री किया, नब्बे से दो सौ सत्तर पर इंटू थ्री गया। अब टू सेवेंटी इंटू थ्री करेंगे तो क्या आया, आठ सौ दस। ये काफ़ी ईजी क्वेश्चन मैं कहूँगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर आप देखें तो इसमें भी आपसे सेकंड नंबर का टर्म पूछा गया है तो आप सीरीज़ यहाँ से शुरू करेंगे। डिफरेंस लिया आपने thirty seven forty seven minus thirty seven आया दस, ठीक है। फिर आया फिफ्टी एट माइनस फोर्टी ग्यारह, सत्तर माइनस अट्ठावन आया बारह, ये आया आपके पास तेरह। अब जो नेक्स्ट होगा डिफरेंस वो आएगा आपके पास चौदह, तो एट्टी थ्री प्लस फोर्टीन आपने करा तो क्या आपके पास नाइन्टी सेवन, तो नाइन्टी सेवन हो गया आपका सही आंसर, ठीक है। अब ये वाला जो है क्वेश्चन, इसमें अगर आप देखें तो चौवन चालीस से आप पहुँचे छप्पन तक, और सिक्सटी एट फिफ्टी सेवन से आप पहुँचे चौवालीस तक, फोर्टी सेवन थर्टी नाइन से आप पहुँचे एक्स तक। अब ये वाला जो है, क्योंकि ये यहाँ पर है एक्स, अगर ये यहाँ पर होता तो हमें लॉजिक समझ में आता कि या तो हमें इस सीरीज़ में जाना है, हाँ, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चंस में जो मेन चीज़ होती है समझने की वो ये रहती है कि लॉजिक या तो इस डायरेक्शन में हो सकता है या फिर लॉजिक इस डायरेक्शन में हो सकता है, ठीक है। अब जो समझने वाली बात होगी कि पहले हम निकालते हैं डिफरेंस, क्योंकि चौवन माइनस चालीस आपने करा तो आप पहुँचे चौदह तक। अब अगर आप देखें आप फोर्टीन इंटू फोर करेंगे तो आप पहुँच जाएंगे फिफ्टी सिक्स तक, लेकिन अगर आप नीचे जाते हैं तो ये होगा आपका, ये भी होगा आपका चौदह, लेकिन चौदह से आप फोर्टी सेवन तक पहुंचना मुश्किल रहेगा। अब सिमिलरली अगर आप नेक्स्ट इक्वेशन में देखें तो sixty eight minus fifty seven आया आपके पास ग्यारह, यहाँ पे हमने चौदह इंटू चार करा था तो यहाँ पे हम इलेवन इंटू फोर करेंगे तो आप पहुँचेंगे फोर्टी फोर तक, ठीक है। ये भी हो गई कंडीशन सेटिस्फाइड। नेक्स्ट अगर आप देखें तो ये forty seven minus thirty nine जो कि आएगा आपका एट, हम करेंगे एट इंटू फोर, ये आएगा आपके पास थर्टी टू, थर्टी टू है आपका ऑप्शन नंबर डी। अब इसमें एक चीज़ अगर आप ध्यान से देखें तो इसमें हम क्या कर रहे हैं, डिफरेंस ले रहे हैं ए और बी का और उसको हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं फोर से, ठीक है। इस टाइप के लॉजिक्स जो आने वाले सी एच एस एल और सी जी एल के एग्ज़ाम्स हैं, जैसे इसमें तो क्या था इंटू फोर था, उसमें इंटू फाइव हो सकता है, इंटू टेन हो सकता है, इंटू एट हो सकता है, किसी भी नंबर का यूज़ हो सकता है। लेकिन या तो आप इन दोनों का लेंगे डिफरेंस या इन दोनों का लेंगे डिफरेंस, उस चीज़ का आपको बहुत ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट आप देखें, ये है आपका एक नंबर सीरीज़ का क्वेश्चन फोर्टी सिक्स। सबसे पहले हमने लिया डिफरेंस, फोर्टी सिक्स से आप गए सिक्सटी सिक्स पर, डिफरेंस आया ट्वेंटी, हाँ सिक्सटी सिक्स से आप गए नाइन्टी फोर पर, तो एट्टी सिक्स आया twenty eight, twenty eight, next difference आया thirty two plus six thirty, क्या है आपके पास थर्टी एट। ओके, नेक्स्ट हमने देखा तो थर्टी एट से आया आपके पास फिफ्टी। अब हम लेते हैं इसका डिफरेंस, यहाँ पे डिफरेंस आया आठ का, यहाँ पे डिफरेंस आया दस का, यहाँ पे डिफरेंस आया बारह का। जो नेक्स्ट जो आएगा डिफरेंस वो आएगा डिफरेंस चौदह का, सॉरी फोर्टीन। तो पचास में आपने जोड़ा चौदह, तो क्या आया आपके पास सिक्सटी फोर। अब वन ट्वेंटी एट में, ओ सॉरी वन एट्टी टू में आप जोड़ेंगे सिक्सटी फोर। वन एट्टी टू, चार प्लस दो आया छः, छः सिर्फ यूनिट डिजिट में एक नंबर पर है, तो ये होगा आपका सही आंसर टू फोर्टी सिक्स। ठीक है, अब आस-, आपने इसमें क्या करा, एक बार तो आपने निकाला डिफरेंस, डिफरेंस के बाद भी जो आपकी सीरीज़ बनी उसका भी आपने निकाला डिफरेंस, तो तब आपको लॉजिक समझ में आया कि जो कॉमन डिफरेंस है वो निकल के आ रहा है टू का। इस तरीके से आपकी सीरीज़ चल रही है। नेक्स्ट आप देखें कि सोलह से आप गए बत्तीस पर, अब बत्तीस से आप पहुँचेंगे एक्स पर, फिर एक्स से आप पहुँचेंगे वन नाइन्टी टू पर। ठीक है, सोलह से आप गए बत्तीस, पहले आपने करा इंटू का टू, नेक्स्ट या तो आप इंटू टू कर सकते हैं बत्तीस का, क्योंकि यहाँ पे चौंसठ भी है और यहाँ पे नाइन्टी सिक्स भी है, तो पहले हम इंटू टू करते हैं। हमने इंटू टू करा तो आप पहुँचे सिक्सटी फोर तक, फिर सिक्सटी फोर तक आपने इंटू टू करा तो आप पहुँचेंगे वन ट्वेंटी एट तक। तो ये हमारी सीरीज़ गलत हो गई। तो इससे हमें समझ में आया कि सिक्सटी फोर आंसर नहीं हो सकता। अब हम गए इसमें, हमने पकड़ा नाइन्टी सिक्स, ठीक है, नाइन्टी सिक्स हमने पकड़ा तो पहले हमने सिक्सटीन से पहुँचे थर्टी टू तक, पहले हमने करा इंटू टू, फिर थर्टी टू से हम पहुँचे नाइन्टी सिक्स तक, तो हमने करा इंटू थ्री। अब नाइन्टी सिक्स से हमें पहुँचना है वन नाइन्टी टू तक, तो ये होता है इंटू टू, ठीक है। फिर वन नाइन्टी टू से हम पहुँचे फाइव सेवेंटी सिक्स तक, तो ये होता है इंटू थ्री। तो जो हमें सीरीज़ समझ में आई कि उसमें क्या था, इंटू टू इंटू थ्री, फिर इंटू टू इंटू थ्री, ये वाली सीरीज़ ऑल्टरनेट वे में चल रही थी। तो ठीक है, तो सिक्सटी फोर हमने एलिमिनेट कर दिया, तो जो हमारा सही आंसर आया वो आया नाइन्टी सिक्स। ओके, ये वाला जो है क्वेश्चन, इसमें जैसे आपको यहाँ पे दिया गया है चौदह, चार से आप पहुँचे अट्ठाईस तक, इक्कीस सौ छः से आप पहुँचे सिक्सटी थ्री तक। अब इसमें जो समझने वाली होती है बात वो ये होती है कि यहाँ पे आपको दिया गया है चौदह और यहाँ पे है चौदह का मल्टीपल, तो सीरीज़ डेफिनेटली इस डायरेक्शन में ही होगी। अब चौदह से आपको पहुँचना है अट्ठाईस तक, तो ये होता है आपका फोर्टीन इंटू टू, लेकिन यहाँ पे आपको दिया गया है फोर, तो इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं fourteen into four divided by two. मतलब इसको अगर हम ए मान लें और इसको अगर हम बी मान लें तो ये हो जाएगा A into B divided by two. Similarly अगर आप यहाँ पे देखें तो ये है twenty one into six divided by two, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी वन इंटू थ्री, तो आपकी आई सीरीज सिक्सटी थ्री। नेक्स्ट आप देखें forty five into eight, forty five into eight डिवाइडेड बाई टू, तो ये होगा forty five into four. Forty five into four जैसे आपने करा तो नब्बे इंटू दो एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी आया आपका सही आंसर। अब इसमें अगर आपको कुछ भी लॉजिक अगर आपको समझ में भी नहीं आता है तो एक चीज़ इसमें क्लियरली आपको दिखेगी कि ये यहाँ पर है फोर्टीन, ये ट्वेंटी एट है, ये इसका मल्टीपल है, ये ट्वेंटी वन है, ये सिक्सटी थ्री है, इसका मल्टीपल है। तो यहाँ पे अगर आपको फोर्टी फाइव दिख रहा है तो डेफिनेटली यहाँ पर भी फोर्टी फाइव का मल्टीपल ही होगा। अब ऑप्शंस में अगर आप देखें तो फोर्टी फाइव का मल्टीपल सिर्फ आपको वन एट्टी मिलेगा, तो ये हो जाएगा आपका सही आंसर। ओके, ये है आपका एक क्वेश्चन कोडिंग DECODING का। इसमें आपको कोड निकालना है फाइव सिक्स नाइन का, ठीक है। अब इसमें अगर आप देखें my personal use five two one, ठीक है, use this things five six nine. अब जैसे आपने देखा सिक्स नाइन है यहाँ पर, यूज़ दीज थिंग्स, ठीक है, five six nine, okay, one six nine, okay, इसमें से हम वन को एलिमिनेट कर सकते हैं। यहाँ पे होगा फाइव टू वन। पहले हम ऑप्शन एलिमिनेशन का यूज़ करते हैं, उसके बाद मैं आपको <clears throat> दूसरा तरीका बताऊंगा। यहाँ पे सिक्स नाइन है, यहाँ पे सिक्स नाइन है, मतलब जो दो हैं, दो वर्ड्स हैं वो यहाँ से पक्का उठाए जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे भी फाइव सिक्स नाइन है, यहाँ पे सिक्स नाइन है। लेकिन इस क्वेश्चन में अगर आप देखें तो वन सिक्स नाइन का जो है कोड आपको दिया है यूज़ दीज थिंग्स, मतलब दो अल्फ़ाबेट्स हम यहाँ से पक्का में उठाएंगे, या तो वो यूज़ दीज होगा या दीज थिंग्स होगा या यूज़ थिंग्स होगा। अब अगर हम पहला ऑप्शन देखें तो उसमें दीज थिंग्स है तो ये पॉसिबल हो सकता है। सेकंड में आप देखें दीज थिंग्स है, ये पॉसिबल हो सकता है। थर्ड आपने देखा उसमें माय पर्सनल थिंग्स है, ये नहीं हो सकता, और इसमें माय पर्सनल यूज़ है तो ये भी नहीं हो सकता। अब सिर्फ हमने इस इक्वेशन का यूज़ करके दो ऑप्शंस को एलिमिनेट कर दिया, ठीक है। अब अगर हम इसमें देखें कि हमने सिक्स नाइन का कोड निकाला, कॉमन क्या आ रहा है इसमें, दीज थिंग्स, दीज थिंग्स और दीज थिंग्स, ये आया आपके पास सिक्स नाइन का कोड। अब आपको कोड निकालना है फाइव का। अब अगर आप देखें तो यहाँ पे है five twenty one my personal use, my personal use, okay, ये भी यहाँ पे है कॉमन। अब हम इसमें से पर्सनल का कोड निकाल सकते हैं। अब जैसे आपने देखा यहाँ पे पर्सनल थिंग्स का कोड है ट्वेंटी नाइन, ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम थिंग्स का कोड हमने निकाल लिया, थिंग्स थिंग्स यहाँ पे हुआ कॉमन, तो थिंग्स का कोड आ गया नाइन, ठीक है। अब यहाँ पे हमने पर्सनल का कोड निकाला, पर्सनल का कोड हो गया टू, तो पर्सनल भी यहाँ पे एलिमिनेट हो जाएगा। तो जो आपका सही आंसर बचेगा वो होगा माई दीज थिंग्स. ये काफ़ी टिपिकल क्वेश्चन मैं कहूँगा, हो सकता है जो तरीका मैंने आपको बताया हो वो कम समझ में आया, तो मैं आपको एक बार ये पूरा दोबारा समझा देता हूँ। सबसे पहले हम जाते हैं सेकंड इक्वेशन पर जिसमें लिखा है यूज़ दीज थिंग्स, लेकिन उसमें हम देखेंगे कोड क्या है। कोड है आपका वन सिक्स नाइन, ठीक है।
वन सिक्स नाइन और यहाँ पे है आपका फाइव सिक्स नाइन, ठीक है। इसमें अगर आप देखें तो वन और वन इसमें आ रहा है कॉमन, तो इसमें अगर हम वन को एलिमिनेट कर देते हैं तो हमारे पास सिक्स नाइन आ जाएगा। यूज़ दीज थिंग्स और माय पर्सनल यूज़, अब यूज़ और यूज़ यहाँ से आ गया कॉमन, तो यूज़ हमने हटा दिया यहाँ पर, ठीक है। तो जो आपके पास सिक्स नाइन का कोड निकल के आया वो था दीज थिंग्स. अब जो आपके पास आंसर है उसमें दीज थिंग्स तो पक्के में होना चाहिए। अब दीज थिंग्स जो है आपका इस ऑप्शन में भी है, इस ऑप्शन में भी है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है। अब हमने स्मार्ट तरीके का यूज़ करके दो ऑप्शंस को तो हटा दिया। अब हमें कोड निकालना है सिर्फ फाइव का, ठीक है। नाइन का हमने निकाल लिया है, नाइन का होगा दीज थिंग्स, दीज या थिंग्स में से कुछ होगा, तो थिंग्स चला गया। टू का कोड निकल के आया पर्सनल, ठीक है, टू का कोड निकल के आया पर्सनल, और वन का हमने निकाल लिया था, वन का था यूज़, तो जो फाइव का कोड होगा वो होगा माई, तो माई दीज थिंग्स होगा करेक्ट आंसर। अब आपको अपनी जो आँखें हैं पूरी अच्छी तरीके से खुली रखनी पड़ेंगी, तब जाके आप इन सब चीज़ों को पकड़ पाएंगे, ठीक है। अब अगर इस क्वेश्चन में आप देखें तो उन्नीस और नौ से आप पहुँचे एक सौ चालीस तक, सत्रह और नौ से आप पहुँचे एक सौ तीस तक। अब अगर आप उन्नीस और नौ देखें तो इसका सम होता है आपके पास अट्ठाईस। अब आप अट्ठाईस का अगर आप एक सौ चालीस तक पहुंचना है तो आप मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से। तो इसमें जो सीरीज़ हमने समझी वो थी कि आपने इसको अगर आप ए मान लें और इसको आप बी मान लें तो ये था ए प्लस बी इंटू में फाइव, ठीक है। नेक्स्ट आपने देखा सत्रह और नौ होता है छब्बीस, ए प्लस बी छब्बीस इंटू पाँच, तो आप पहुँचे एक सौ तीस तक। नेक्स्ट आपने देखा ये है आपके पास ए और बी है आपके पास पाँच, तो मतलब हमने मान लिया एक्स प्लस फाइव इंटू में आपने करा फाइव, तो आप पहुँचेंगे एक सौ बीस तक। एक सौ बीस को हमने काटा फाइव से तो आया चौबीस, एक्स प्लस फाइव आया चौबीस, तो आपके पास एक्स की वैल्यू हो गई नाइनटीन, नाइनटीन जो कि है आपका ऑप्शन नंबर थ्री। अब इस तरीके के लॉजिक समझना बहुत ज़रूरी रहेगा, क्योंकि जैसे आपने यहाँ पर सम करा उन्नीस और नौ तो आप पहुँचे अट्ठाईस तक। अब अट्ठाईस से आपको एक सौ चालीस तक पहुँचना है तो आप करेंगे इंटू फाइव। अब इस लॉजिक को आप नेक्स्ट वाले में भी अप्लाई करके देखें कि सेम लॉजिक अप्लाई हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो आप अपने जो नेक्स्ट वाली जो है खाली इक्वेशन उसमें इसको प्लेस करके अपना सही आंसर निकाल सकते हैं। ओके, नेक्स्ट आप देखें कि ये है पचपन, छत्तीस और फोर्टी नाइन। अब जो इसमें ध्यान करने वाली चीज़ होगी कि जो फर्स्ट वाली है आपकी लाइन उसमें सारे आपको परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स दिए गए हैं, तो पॉसिबिलिटी है कि इनका आपको स्क्वायर रूट निकाल के जो भी रिजल्ट आएगा उसका आपको यूज़ करना होगा। जैसे छत्तीस का हो गया छः, सिक्सटी फोर का हो गया एट, फोर्टी नाइन का हो गया सेवन।
अब यहाँ पे आप देखें, यहाँ पे है पचपन, पचपन से आपको फोर्टी नाइन तक पहुँचना है तो आप करेंगे माइनस का सिक्स, मतलब पचपन माइनस स्क्वायर रूट ऑफ छत्तीस, तो पचपन माइनस आपने करा छः तो आप पहुँचे फोर्टी नाइन तक, ठीक है। सिमिलरली आपने देखा यहाँ पे forty seven, forty seven minus करा आपने स्क्वायर रूट ऑफ सिक्सटी फोर, तो फोर्टी सेवन माइनस एट आया थर्टी नाइन। सिमिलरली यहाँ पे आएगा आपका सेवन, मतलब कुछ भी नंबर होगा आपका एक्स, उसमें से आप माइनस करेंगे सेवन तो आप पहुँचेंगे सिक्सटी वन तक। सिक्सटी वन प्लस सेवन आया तो यह होगा आपके पास सिक्सटी एट, तो जो यहाँ पे वैल्यू होगी वो होगी सिक्सटी एट, सिक्सटी एट मतलब ऑप्शन नंबर सी। ओके, अब यहाँ पे अगर आप देखें तो इसमें आपको सेकेंड टर्म निकालना है, लेकिन हम शुरू करेंगे पीछे के टर्म से क्योंकि यहाँ से शुरू करना हमारे लिए मुश्किल हो सकता है। इसका हमने निकाला, डिफरेंस आया थर्टी सिक्स, एक सौ बारह माइनस सतासी डिफरेंस आया पच्चीस, सतासी पच्चीस सतासी माइनस इकहत्तर आया सोलह। अब आप देखें कि ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर आ रहे हैं, सेवेंटी वन माइनस सिक्सटी वन आया नाइन, नाइन के बाद क्या आएगा आपके पास फोर, फोर के बाद आएगा वन, ठीक है। अब ये है छः का स्क्वायर, छः पाँच चार तीन दो एक। अब यहाँ पे आप गए सिक्सटी टू, सिक्सटी टू में से आप करेंगे माइनस फोर को तो आपके पास आएगा फिफ्टी एट, फिफ्टी एट में से आपने करा माइनस वन तो आया आपके पास फिफ्टी सेवन। तो आपकी जो सीरीज़ है वो सेटिस्फाई हो गई। तो जो सही आंसर निकल के आया वो आया फिफ्टी एट। इसमें जो सीरीज़ निकल रही थी, सबसे पहले आपको क्या करना है, डिफरेंस निकालना है, फिर डिफरेंस में आप सीरीज़ को पकड़ेंगे। नेक्स्ट अगर आप देखें तो पच्चीस से आप पहुँचे छत्तीस तक, डिफरेंस आया ग्यारह का। छत्तीस से आप पहुँचे इक्यावन तक, डिफरेंस आया पंद्रह का। इक्यावन से आप पहुँचे सेवेंटी तक, डिफरेंस आया नाइनटीन। सेवेंटी से नाइन्टी थ्री डिफरेंस आया आपके पास ट्वेंटी थ्री। अब जो आपको प्लस माइनस जो होने चाहिए, जो आपकी जो एडिशन और सब्ट्रैक्शन करने की जो क्षमता होनी चाहिए वो काफ़ी तेज़ होनी चाहिए, तब जाके आप इन क्वेश्चंस को कर पाएंगे। नाइन्टी थ्री से एक सौ बीस तो आप पहुँचे सत्ताईस। तो जो नेक्स्ट आएगा डिफरेंस आप देखें, कॉमन डिफरेंस कितने का आ रहा है, चार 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 और चार। तो जो नेक्स्ट होगा आपका नंबर वो होगा थर्टी वन। तो एक सौ बीस में आपने ऐड करा थर्टी वन तो आया आपके पास one fifty one, one fifty one मतलब option number D. Okay, next आप देखें कि ये है सेवन, सेवन से आप पहुँचे वन नाइन्टी एट तक, और यहाँ पे छः से आप पहुँचे बहत्तर तक, नौ से आप पहुँचे वन सिक्सटी नाइन तक, पाँच से पहुँचे दो सौ चालीस तक और आठ से पहुँचे टू ट्वेंटी एट तक। अब इसमें काफ़ी एक सिंपल लॉजिक में कहूँगा, क्योंकि सेवन जो है नंबर वो वन नाइन्टी एट से डिविजिबल नहीं होता है, ठीक है। तो मैंने मतलब इसमें ये लॉजिक पकड़ा कि जो भी आपको पहला नंबर दिया गया है वो उससे डिविजिबल नहीं है। अब हम इसमें ऐसा नंबर देखेंगे जो कि सेकंड नंबर से डिविजिबल नहीं है। अब सिक्स जो है वो सेवन टू टू से डिविजिबल है, तो ये हमारा आंसर नहीं हो सकता। नाइन जो है वन सिक्सटी टू से दो छः आठ एक नौ, ये डिविजिबल है, नहीं हो सकता। पाँच दो सौ चालीस से डिविजिबल है, ये नहीं हो सकता। अब सिर्फ जो हमारा आठ है वो है टू ट्वेंटी एट ये आपका आठ से डिविजिबल नहीं होता है, तो ये हमारा सही आंसर होगा। अब इसके अलावा अगर कुछ और लॉजिक है आपको जो आपको लगे कि सही है तो आप मुझे बता सकते हैं नीचे कमेंट में। ये है क्वेश्चन नंबर फोर्टी। नेक्स्ट आप देखें कि ये है आपका कोडिंग DECODING का क्वेश्चन, जिसमें आपसे कोड पूछे गए डी ए एक्स का। अब डी ए एक्स जैसे ही आपने देखा तो आप गए पहली इक्वेशन पर, पहले आपकी P A M R, P A X, M X और आर ए एक्स, मतलब इसमें डी एक्स नहीं है आपका, तो मतलब डी एक्स का कोड गेट अप नाउ है नहीं, गेट अप नाउ नहीं हो सकता। अब ऑप्शन में हम देखेंगे गेट अप नाउ कहाँ कहाँ पर है। गेट है तो ये नहीं हो सकता, अप नाउ नहीं है तो ये नहीं हो सकता। अब हमने देखा नेक्स्ट है max M D X, M D X में हमारा डी है, तो या तो हमारा डी एक्स का जो कोड है वो डेफिनेटली ही will get होगा, मतलब इन तीनों में से हमारा कोई भी कोड होगा ही will get. अब यहाँ पे ही है और विल है और गेट नहीं है, क्योंकि गेट हमने पहले ही हटा दिया था, और यहाँ पे से हम इट भी हटा देंगे क्योंकि यहाँ पे होगा ही will get. ठीक है, नेक्स्ट आपने देखा will it stop, will it stop जिसका कोड है जेड के एल, इसमें भी डी नहीं है, तो मतलब इन तीनों में से भी हमारा कोड नहीं हो सकता। तो will it stop में से यहाँ पे विल है तो विल भी हमने हटा दिया, तो डी एक्स का जो कोड निकल के आया वो निकल के आया ही। अब आप देखिए कि हमने कितने स्मार्ट तरीके से सिर्फ ऑप्शन एलिमिनेशन का यूज़ करके इसका हमने कोड निकाल लिया जो कि निकल के आया ही। अब इसको मैं आपको एक बार दोबारा समझा देता हूँ क्योंकि ये बहुत लोगों के मतलब सर के ऊपर से भी जा सकता है। ठीक है, पहले आपने देखा, आपको सबसे पहले आप ऑप्शन में देखेंगे कि आपसे पूछा क्या गया है। आपने देखा ये है डी ए एक्स। अब जब आपने ये देखा पी एम आर, ये तीन है और यहाँ पे डी नहीं है, मतलब जो आपको ये कोड दिया गया है वो डेफिनेटली डी एक्स का नहीं हो सकता। अब गेट अप नाउ में से यहाँ पे है गेट, तो ये हमने हटा दिया। नेक्स्ट आपने देखा ही will get, उसमें है एम डी एक्स, इसमें डी है तो ये आपका कोड हो सकता है ही will get. इन तीनों में से डेफिनेटली आपका कोड होगा, लेकिन गेट हमने पहले ही हटा दिया है तो गेट नहीं हो सकता, तो या तो ही होगा या विल होगा। अब ही और विल है तो इट नहीं हो सकता, इट हमने हटा दिया। नेक्स्ट हमने देखा कोड है आपका Z K L, Z K L में है will it stop, Z K L में आपका डी एक्स नहीं है तो मतलब इन तीनों में से भी आपका डी एक्स का कोड नहीं हो सकता, तो will it stop में विल चला गया, तो सिर्फ जो आपका एक ऑप्शन बचा वो था ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि ही, तो ये डेफिनेटली होगा आपका सही आंसर। <clears throat> अब जो नेक्स्ट वाला है क्वेश्चन, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन मैं कहूँगा क्योंकि इसमें लॉजिक इस डायरेक्शन में भी हो सकता है और इस डायरेक्शन में भी हो सकता है। लेकिन जो इसमें एक चीज़ पकड़ने वाली होगी कि यहाँ पे आपने देखा सात और सात है तो यहाँ पे आएगा आपके पास चार और यहाँ पे आप पहुँच गए दो तक, तो मतलब या तो सम करके डिवाइडेड बाय टू हो सकता है। अब हम इसका करते हैं सम, सात और सात चार आया वन ज़ीरो वन ज़ीरो, तो ये आया आपके पास वन डबल ज़ीरो फोर, इसको आपने डिवाइड कर दिया दो से तो आप पहुँचे पाँच सौ दो तक।
अब डिवाइड कर दिया दो से, ये कैसे समझ में आएगा? क्योंकि जब आप इन दोनों नंबर्स को देखते हैं तो समझ में आता है कि ये तीनों नंबर आसपास वाले हैं, तो क्लियरली आप उसका सम करके डिवाइडेड बाय टू कर सकते हैं। तो लॉजिक जो है वो है A plus B divided by two. अभी हम सेकेंड सीरीज़ में अप्लाई करके देखते हैं। पाँच और तीन आठ, तीन और पाँच आठ, आठ और सात पंद्रह, one five eight eight divided by two आया आपके पास सेवन नाइन्टी फोर। ठीक है, सिमिलरली अब आप जाएंगे आपकी लास्ट वाली सीरीज़ पे, पाँच सौ चार प्लस छः सौ बारह, छः और दो, चार और दो छः, एक पाँच और छः ग्यारह, ग्यारह सौ सोलह डिवाइडेड बाई टू, सोलह डिवाइडेड बाई टू आएगा आपके पास एट, तो ये हो जाएगा आपके पास फाइव फिफ्टी एट, ये हो जाएगा आपका सही आंसर। हाँ, अब आप देखें कि पाँच से आप पहुँचे सत्रह तक। अब पाँच से सत्रह तक पहुँचने के लिए या तो आप इंटू फोर करेंगे फिर आप माइनस थ्री कर सकते हैं, या तो आप इंटू थ्री करेंगे फिर आप प्लस का टू कर सकते हैं। अब जो हमारी नेक्स्ट वाला टर्म होगा उससे हमें पता चलेगा कि इसमें सीरीज़ क्या फॉलो हो रही है। सत्रह से आप गए तिरपन पर, सत्रह इंटू फोर करा आपने तो आया आपके पास सिक्सटी एट माइनस थ्री, तो आया सिक्सटी फाइव, तो ये वाली सीरीज़ नहीं हो सकती। नेक्स्ट हम देखते हैं, सत्रह इंटू थ्री करा आपने तो आया इक्यावन, प्लस का करा दो तो आपके पास आया तिरपन। तो जो आपकी सीरीज़ है वो कुछ इस तरीके से चल रही है। पहले आप उसमें इंटू थ्री करेंगे फिर उसमें प्लस का टू करेंगे। अब नेक्स्ट आपके पास आया fifty three, fifty three into three होगा आपके पास वन फिफ्टी नाइन, और उसमें आपने करा प्लस का टू तो आया one sixty one, one sixty one मतलब ऑप्शन नंबर टू, ये हो जाएगा आपका सही आंसर। अब जो आप देखें इसमें है आपकी सीरीज़, इसमें काफ़ी पास पास हैं आपके नंबर, तो इस, इसमें हम निकालेंगे पहले डिफरेंस। तो ये आया आपके पास डिफरेंस सोलह, फिर आया बारह, मतलब पहले आया आपके पास माइनस का सोलह, सॉरी प्लस का सोलह, फिर माइनस का बारह, फिर प्लस का आठ, प्लस का सोलह, माइनस का बारह, प्लस का आठ, माइनस का चार, फिर आएगा आपके पास प्लस का ज़ीरो। क्योंकि आप देखें कि सोलह बारह आठ चार डिफरेंस जो निकल के आ रहा है वो चार चार का डिफरेंस निकल के आ रहा है। अब यहाँ पे आपके पास आ रहा है लास्ट में प्लस का ज़ीरो, मतलब वन थर्टी टू में आपने जोड़ा ज़ीरो तो ये आया आपके पास वन थर्टी टू। ठीक है, इस तरीके से आपको नंबर सीरीज़ वाले क्वेश्चन सॉल्व करना है, क्योंकि अगर वो क्वेश्चन जैसे आप देखें कि इसमें जो है सीरीज़ ये पास पास में है तो इसमें हमने निकाला डिफरेंस, लेकिन ये वाला जो था क्वेश्चन इसमें नंबर दूर दूर में थे तो हमने मल्टीप्लिकेशन वाली कुछ सीरीज़ निकालने की कोशिश करी।
ओके, ये वाला क्वेश्चन मैं काफ़ी अच्छा क्वेश्चन कहूँगा, ये वाला बहुत लोगों का आया था मेरे पास डाउट, क्योंकि इसमें अगर आप देखें कि ये जो तीन नंबर हैं इससे आपको पहुंचना है चौदह तक, ठीक है। इसमें मैं आपको ए ए बी सी लिख के बता देता हूँ, ये हो गया ए, ये हो गया बी और ये हो गया सी। अब इसमें जो लॉजिक था वो था C into A divided by B. अब सी पी ओ में रीजनिंग काफ़ी अच्छे लेवल की थी, ठीक है। तो ये अगर आप देखें लॉजिक तो ये है आपका seven into twelve divided by six, तो ये हो गया आपके पास सेवन इंटू टू, ये आया आपके पास फोर्टीन। अब ठीक है, अब हमारे पास सेकेंड टर्म निकालना है, लेकिन पहले हम हमारा जो लॉजिक है वो थर्ड सीरीज़ में पुट करके चेक कर लेते हैं, ठीक है। ये है फोर, मतलब सी इंटू ए चौदह डिवाइडेड बाय बी जो कि है आठ, तो ये गया, ये आया two, fourteen divided by two आया आपके पास सेवन, तो ये सेवन आया तो ये सेवन आया, आपका लॉजिक सही है। <clears throat> अब आप निकालते हैं सेकंड वाला जो कि है आपका सी, मतलब ten into nine divided by B, मतलब हमने मान लिया एक्स इज इक्वल टू आ गया एटीन, नाइन से ये गया एटीन तो आया टू, टेन से ये गया तो ये आया फाइव, तो जो आपकी एक्स की वैल्यू निकल के आई वो आई फाइव, ठीक है। अब इस तरीके के लॉजिक एग्ज़ाम में समझ आना काफ़ी मुश्किल रहेगा, तो आप कोशिश करें कि इन टाइप के क्वेश्चंस को छोड़ दें और लास्ट में अटेम्प्ट करें। ये भी काफ़ी अच्छे क्वेश्चन मैं कहूँगा, इससे आप, इसमें आपको कोड पूछा गया है हेल्दी का, ठीक है। अब हेल्दी जैसे ही आपने देखा, पहली इक्वेशन पे आप गए, इसमें आपसे पूछा गया मैंगो इज़ स्वीट, मतलब हेल्दी का कोड सिक्स ट्वेंटी नाइन नहीं हो सकता। अब आपने देखा क्योंकि यहाँ पे हेल्दी नहीं है तो सिक्स टू नाइन में से ऑप्शन में क्या है, टू है, तो टू आपका चला गया। नेक्स्ट है आपका मैंगो ट्री इज़ टॉल, इसमें भी आपका हेल्दी नहीं है, तो मतलब सेवन टू एट नाइन में से भी हेल्दी का कोड नहीं हो सकता। अब यहाँ पे सेवन भी चला गया और एट भी चला गया, तो सिर्फ आपका एक ऑप्शन बचा जो कि ऑप्शन नंबर फाइव, तो आपका हेल्दी का कोड डेफिनेटली होगा ऑप्शन नंबर फाइव, ठीक है। ओके, ये है आपका एक सीरीज़ का क्वेश्चन। इसमें अगर आप देखें तो नौ छः चार से आपको पहुंचना है पचास तक और सात आठ तीन से आपको पहुंचना है तिरपन तक। अब अगर आप देखें नाइन इंटू सिक्स आपने करा तो आपके पास पहुँचे फिफ्टी फोर तक, फिफ्टी फोर में से आपने करा माइनस का फोर तो आप पहुँचे फिफ्टी तक। ए बी सी, अब इसमें सीरीज़ क्या है आपकी, ए इंटू बी आपने करा, फिर उसमें से आप माइनस करेंगे सी वाला टर्म, ठीक है। अब इसमें हम थर्ड वाले में रख के चेक कर लेते हैं। सेवन इंटू एट आया आपका फिफ्टी सिक्स, माइनस करा आपने थ्री तो आप पहुँचे फिफ्टी थ्री तक। ओके, सही सीरीज़ है हमारी। नेक्स्ट हम पहुँचे सेकंड वाले में, एट इंटू सेवन होता है आपका fifty six, fifty six minus five करो तो आप पहुँचे फिफ्टी वन तक। फिफ्टी वन है आपका ऑप्शन नंबर सी।
ओके, नेक्स्ट भी ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन मैं कहूँगा, ठीक है। इसमें आपको अठारह चौबीस बारह है, उससे आपको पहुँचना है सोलह तक। अब इसमें जो लॉजिक था वो भी कुछ ए बी सी से रिलेटेड था, तो ये मैं आपको इस टर्म में लिख के बता देता हूँ। ये है आपका C into B divided by A. जो हमारे पहले एक था उसमें था C into A divided by B, तो जो नेक्स्ट जो आपकी शिफ्ट हुई उसमें हो गया C into B divided by A, ठीक है। अब सी क्या है यहाँ पे बारह इंटू बी क्या है आपका चौबीस डिवाइडेड बाई क्या है ए जो कि है आपका अठारह। तो ये हो गया आपका तीन और ये हो गया चार, तो बारह इंटू चार अड़तालीस डिवाइडेड बाई तीन हो गया आपका सोलह। ओके, अब सिमिलरली अगर आप इस क्वेश्चन में जाते हैं तो ये होगा आपके पास सोलह इंटू सी इंटू बी सत्ताईस डिवाइडेड बाई चौबीस, ठीक है। चौबीस से ये गया तो आया तीन, ये गया तो आया दो, तो दो इंटू सत्ताईस हुआ आपका चौवन, चौवन डिवाइडेड बाई तीन आया आपके पास अठारह, यहाँ पे है आपके पास अठारह, ठीक है। अब हम सॉल्व करते हैं हमारा बीच वाला टर्म, ठीक है, जो कि है सी। सी होता है आपका, एक सेकेंड, यहाँ पे हमने लिखा सी हमारे पास नहीं है, सी हमें निकालना है, तो ये हो गया एक्स इंटू बी है आपके पास ग्यारह अपॉन में ए हो गया आपके पास इक्कीस इज इक्वल टू आया आपके पास बाईस। अब बाईस जैसे ही आपने देखा तो ग्यारह से ये गया दो बार में, तो इक्कीस यहाँ पर आ जाएगा, तो एक्स आएगा आपके पास ट्वेंटी वन इंटू टू, तो जो आपके पास एक्स की वैल्यू निकल के आई वो आई फोर्टी टू, फोर्टी टू मतलब option number C, option number D. अब इस टाइप के क्वेश्चंस आपको करने की आदत डालनी रहेगी, क्योंकि अगर ये क्वेश्चन सीपीओ में पूछे गए हैं तो ये आपके सीजीएल में भी पूछे जाएंगे और सीएचएसएल में तो डेफिनेटली पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट अगर आप देखें तो नंबर्स काफ़ी दूर दूर हैं, लेकिन अगर हम इसमें एक चीज़ ध्यान से देखें तो चौबीस आपका होता है सत्ताईस के क्यूब के पास, इकसठ होता है आपका चौंसठ के क्यूब के पास, एक सौ बाईस होता है एक सौ पच्चीस के क्यूब के पास और दो सौ तेरह होता है दो सौ सोलह के क्यूब के पास। मतलब इसमें जो सीरीज़ दी गई है आपको वो दी गई है कि नंबर का जो क्यूब है उसमें से हम माइनस कर रहे हैं थ्री, ठीक है। पहले आप देखें कि चौबीस जो है वो है तीन का क्यूब माइनस थ्री, ठीक है, three cube minus three, sixty one मतलब सिक्सटी फोर मतलब फोर का cube minus three, one twenty five मतलब फाइव का क्यूब जो कि एक सौ पच्चीस माइनस थ्री। नेक्स्ट है आपके पास दो सौ तेरह, दो सौ तेरह मतलब छः का क्यूब दो सौ सोलह माइनस थ्री। तो जो नेक्स्ट टर्म होगा आपका वो होगा सेवन का क्यूब मतलब three forty three minus three जो कि आएगा आपके पास थ्री फोर्टी, थ्री फोर्टी मतलब option number B, option number C.
ओके, अब जो है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, इससे आप में कोड पूछा गया है टुडे का। अब आप इसमें देखें कि SSC CPO में कोडिंग डिकोडिंग के अराउंड हर शिफ्ट में तीन से चार क्वेश्चन थे, तो आप मान के चलें कि, कि अभी अभी जो सीजीएल का एग्जाम होने वाला है उसमें भी कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चंस डेफिनेटली सीजीएल में पूछे जाएंगे। अब आपसे कोड पूछा गया है टुडे का। सबसे पहले आप देखें how are you, how are you में टुडे नहीं है, मतलब सिक्स थ्री नाइन में टुडे का कोड नहीं हो सकता। सिक्स थ्री नाइन में से हमारे पास आया सिक्स, तो ये हमने हटा दिया। नेक्स्ट हमने देखा are you fine today, are you fine today में है टुडे, ठीक है, ये हो सकता है। नेक्स्ट आपने देखा स्टे फाइन, स्टे फाइन में टुडे नहीं है, तो ये हमारा कोड डेफिनेटली नहीं हो सकता, तो ये हुआ फाइव एट। अब यहाँ से आपका फाइव भी चला गया और एट भी चला गया, तो टुडे का जो आपके पास कोड निकल के आया वो था फोर। अब आप देखें कि क्वेश्चन तो काफ़ी अच्छा है, लेकिन इसके ऑप्शंस की फ्रेमिंग काफ़ी पुअर है, तो इस तरीके का यूज़ करके आप इन इन टाइप के क्वेश्चंस को काफ़ी अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। तो आप कोशिश करें कि ऑप्शंस की जितनी हेल्प आप ले सकते हैं उतनी हेल्प आप लें। नेक्स्ट आप देखें कि 84 से आप पहुँचे 72 तक। अब 84 से 72 तक पहुँचने का सिर्फ एक तरीका है, आपने 84 माइनस करा 8 प्लस फोर, ठीक है, 84 माइनस ट्वेल्व आया आपके पास 72, मतलब जो भी आपका नंबर है उसमें से आप माइनस करेंगे उसके डिजिट्स का सम, ठीक है। सिमिलरली अब हम ऑप्शंस में देखते हैं कि डिजिट्स का सम कहाँ पर हो रहा है माइनस। छः और चार दस, चौंसठ माइनस दस आया आपके पास चौवन, तो ये नहीं हो सकता। सिक्सटी एट, छः और आठ चौदह माइनस चौदह चौवन, ये हो सकता है। सेवन सिक्स तेरह, तो ये आएगा सिक्सटी फाइव नहीं हो सकता। सात सात चौदह सिक्सटी थ्री नहीं हो सकता। सिर्फ सिर्फ आपका एक ऑप्शन है ये वाला जिसमें आपको सही आंसर आपका निकल के आ रहा है, तो ये होगा आपका सही आंसर। ये वाला जो है क्वेश्चन जिसमें आपको यहाँ पे चार टर्म्स दिए गए हैं और इस तरीके से आपको निकालना है। अब अगर आपको चार टर्म्स ऐसे दिए गए हैं तो उसमें लॉजिक इस तरीके से होगा, लेकिन अगर आपको चार टर्म्स इस तरीके से दिए गए हैं तो 99% चांस है कि जो आपका लॉजिक है वो इस डायरेक्शन का ही होगा। अब यहाँ पे आप देखें 46 12 30 से आप पहुँचे हैं 28 तक। अब जो एक लॉजिक हमें समझ में आता है, यहाँ पे हमने लिख दिया ए बी और सी, तो इसमें एक बहुत ही सिंपल लॉजिक है A plus B minus C. A plus B आपने करा 46 प्लस ट्वेल्व आया आपके पास 58, माइनस का आपने करा सी, तो ये हो गया 30, तो ये आया आपके पास 28। सिमिलरली आप देखें फिफ्टी फोर प्लस टेन आया आपके पास sixty four, sixty four minus का आपने करा ट्वेंटी नाइन, तो आया आपके पास थर्टी फाइव। ये ये लॉजिक भी सही है। अब आप जाएंगे थर्टी टू प्लस सिक्सटीन मतलब ए प्लस बी हो गया आपके पास फोर्टी एट, माइनस का आप करेंगे एक्स तो आप पहुँचेंगे थर्टी तक। एक्स पहुँचा इधर माइनस का है यहाँ पे तो एक्स हो गया आपका एट्टीन, एट्टीन मतलब ऑप्शन नंबर टू।
अब इस टाइप के लॉजिक आपको समझना बहुत ज़रूरी होगा। आप कोशिश करें कि इन मतलब जितने लॉजिक्स मैंने आपको बताए हैं इससे क्या क्या वेरिएशंस आप और निकाल सकते हैं। जैसे इसमें A minus C plus B भी हो सकता है, A minus C plus B हो सकता है, और यहाँ पर A into B minus C हो सकता है, कुछ भी लॉजिक हो सकता है। तो आप इन लॉजिक्स को ध्यान रखें। अब जैसे ये वाला है अट्ठाईस अट्ठावन से आप पहुँचे एक सौ अठारह तक, इक्कीस चौवालीस से आप पहुँचे नब्बे तक, सैंतालीस छियानवे से आप पहुँचे एक्स तक। अब इसमें अगर आप देखें तो ये ना तो इसका मल्टीपल है ना इसका मल्टीपल है, और लेकिन अगर हम अट्ठाईस से पहुँचे एक सौ अट्ठावन तक, हाँ, लेकिन अगर हम इसका डिफरेंस लेते हैं तो ये आया अट्ठावन माइनस अट्ठाईस, तो ये होगा आपका बी माइनस ए, ये आपने लिया डिफरेंस। इसका लॉजिक काफ़ी हार्ड होगा आप लोगों के लिए। बी माइनस ए डिफरेंस आया थर्टी, इसमें आपने इंटू फोर करा, फिर आप उसमें से करेंगे माइनस का टू। अब आप देखिए कि इतना लॉजिक एग्जाम में लगा पाना क्या पॉसिबल है। बी माइनस ए मतलब अट्ठावन माइनस अट्ठाईस जो कि आया आपके पास तीस, तीस इंटू चार आपके पास आया एक सौ बीस, एक सौ बीस माइनस दो करा आपने तो आपके पास आया एक सौ अठारह। अब अगर हम नेक्स्ट वाले में देखें तो ये था चौवालीस माइनस इक्कीस मतलब तेईस, तेईस इंटू चार करा आपने तो आपके पास आया ninety two, ninety two minus two आया आपके पास नाइन्टी। ठीक है, सिमिलरली आप देखें ये वाला ninety six minus forty seven आया forty nine, forty nine into आपने करा four, one ninety six minus two आया आपके पास one ninety four, one ninety four मतलब ये ऑप्शन नंबर सी। लॉजिक आपको आया होगा समझ में, B minus A into four minus two. Okay, हाँ नेक्स्ट आप देखें ये है चौदह सोलह से आप पहुँचे साठ तक। अब एक चीज़ आपको क्लियरली समझ में आई होगी, चौदह सोलह होता है थर्टी, थर्टी से आप पहुँचे सिक्सटी तक, थर्टी इंटू टू मतलब ये है A plus B into B minus A, मतलब एक बार आप इन दोनों का सम करेंगे, एक बार आप इन दोनों का डिफरेंस लेंगे। अब पंद्रह और अठारह आपके पास आया तैंतीस, फिर आपने लिया डिफरेंस अठारह इंटू पंद्रह आया आपके पास तीन, तो तैंतीस इंटू तीन हुआ आपके पास नाइन्टी नाइन। यहाँ पे हुआ ग्यारह और सत्रह अट्ठाईस, अट्ठाईस इंटू आपने करा छः, तो ये आपके पास एक सौ चालीस और अट्ठाईस one sixty eight, one sixty eight मतलब ऑप्शन नंबर बी। अब सोलह से आप पहुँचे दो सौ चौबीस तक। अब अगर आप ध्यान दें कि सोलह का जो स्क्वायर होता है मतलब सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन होता है आपका टू फिफ्टी सिक्स, लेकिन आपको पहुंचना है टू ट्वेंटी फोर तक।
तो ये होगा आपका सिक्सटीन इंटू फोर्टीन। मतलब जो भी आप करेंगे, जो भी आपकी सीरीज़ होगी उसमें आपके जैसे आप मानिए कि आपकी सीरीज़ होगी टेन, तो यहाँ पे आपका टेन इंटू टेन माइनस आप कर देंगे टू। जैसे यहाँ पे था तो यहाँ पे हुआ sixteen into sixteen minus two, sixteen into sixteen minus two, इस तरीके की सीरीज़ आपकी चल रही है। ठीक है, अब हम देखते हैं यहाँ पे तो twenty, twenty into twenty minus two मतलब ट्वेंटी इंटू एटीन तो आएगा आपके पास थ्री सिक्सटी, ये नहीं हो सकता। Twenty two into twenty two minus two मतलब ट्वेंटी टू इंटू ट्वेंटी होगा आपके पास चार सौ चालीस, ये पॉसिबल है। Twenty five into twenty three होगा आपका फाइव सेवेंटी फाइव, ये नहीं हो सकता। सेवनटीन इंटू फिफ्टीन होगा आपके पास, ये भी नहीं हो सकता। तो जो आपके पास एक लॉजिक निकल के आया उससे हम सिर्फ एक ऑप्शन पे पहुँचे हैं जो कि ऑप्शन नंबर बी। इस टाइप के क्वेश्चंस में कुछ अलग लॉजिक भी हो सकते हैं, तो हम एक बार चारों ऑप्शंस तो डेफिनेटली चेक करेंगे क्योंकि कहीं दो ऑप्शंस तो सेम नहीं हो रहे हैं। अगर हमारे तीन ऑप्शंस एलिमिनेट हो गए तो जो हमारे पास एक ऑप्शन बचेगा वो हम सही आंसर लगा देंगे। <clears throat> ओके, नेक्स्ट अगर आप देखें तो ये वाला जो है क्वेश्चन सेवनटीन से आप पहुँचे, फोर्टीन ट्वेंटी से आप पहुँचे नाइन्टी एट तक। अब एक चीज़ क्लियरली इसमें आपको समझ में आएगी, ये हमने लगा दिया ए बी सी, फोर्टीन से आपको पहुंचना है नाइन्टी एट तक, तो आपको फोर्टीन इंटू सेवन करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे आपको दिया गया है ट्वेंटी एट, लेकिन ट्वेंटी एट होता है सेवन का मल्टीपल। तो जो हमारी सीरीज़ हमें समझ में आ रही है वो आ रही है A into B divided by four, तो आप पहुँचेंगे आपके आंसर तक। अब सिमिलरली अगर आप देखें सेकंड वाली इक्वेशन, तो ये थी seven into forty eight divided by four, तो ये हो जाएगी सेवन इंटू ट्वेल्व, तो आप पहुँचे आपके आंसर एट्टी फोर तक। तो ये जो है हमारा लॉजिक ये हो गया सही। अब हम इसमें करते हैं अप्लाई, तो ठीक है, ये हो गया आपके पास x into sixty divided by four is equal to sixty. अब सिक्सटी से ये गया तो ये आया पंद्रह, और पंद्रह से ये गया तो ये आया चार, तो आपके पास x की वैल्यू निकल के आई चार। ठीक है, लॉजिक आपको समझ में आया होगा, a into B divided by four. एक जो था पहले क्वेश्चन उसमें था a into B divided by two. ठीक है, तो इस टाइप के आपको अलग-अलग जो क्वेश्चन में वेरिएशंस हैं वो मिल सकते हैं। अब इसमें अगर आप देखें तो ये 16 और 23 से आप पहुँचेंगे 391 तक, क्योंकि आपको ये चीज़ क्लियरली समझना होगी कि जो आपका बीच वाला टर्म है वो डेफिनेटली इन दोनों का कुछ प्रोडक्ट करके मिलेगा। अब या तो प्रोडक्ट हो सकता है या फिर हम स्क्वायर करके प्लस कर सकते हैं या हम स्क्वायर करके माइनस कर सकते हैं।
ठीक है, जैसे या तो वो ए इंटू बी हो सकता है, या वो A square plus B square हो सकता है, A square minus B square हो सकता है, या तो वो क्यूब का कुछ हो सकता है। तो इस तरीके से आपको अलग अलग लॉजिक्स लगाने होंगे। अब इसमें अगर आप देखें तो आपको एक चीज़ समझ में आएगी कि 391 जो होता है वो 23 का फैक्टर तो होता है। तो आपको डेफिनेटली पहले आप इसको करेंगे 23 से डिवाइड, तो 391 डिवाइड करा आपने 23, तो ये आएगा आपके पास एक और ये आएगा सात। मतलब अगर आप 23 थ्री इंटू सेवनटीन करते हैं तो आप पहुँचेंगे 391 तक। लेकिन यहाँ पे हमें दिया गया है 16, तो जो हमें एक चीज़ समझ में आई वो है कि हमारी सीरीज़ है A into B plus one. ठीक है, ये हमारी सीरीज़ चल रही है। अब नेक्स्ट हम इसमें अप्लाई करके देखते हैं। ये है अठारह, अठारह हो गया A into B plus one, B है आपका चौदह और ये हो गया पंद्रह, अठारह इंटू पंद्रह हुआ आपका दो सौ सत्तर। सिमिलरली आप जाएँ नेक्स्ट में तो ये आपका चौदह, चौदह इंटू उन्नीस, उन्नीस प्लस वन हो जाएगा आपका बीस, तो चौदह इंटू बीस हो जाएगा आपका दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी मतलब ऑप्शन नंबर बी, ये हो जाएगा आपका सही आंसर। अब आप देखें ये है इसमें फोर फाइव ज़ीरो सेवन से ओके। अब इसमें जो है सीरीज़ वो डेफिनेटली इस डायरेक्शन में जाएगी। अब या तो इसमें आप डिफरेंस निकाल सकते हैं या आप सम कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो क्योंकि वैल्यू काफ़ी छोटी है तो पहले हम इसके जो नंबर्स हैं इसका सम करके देखते हैं। यहाँ पे सात सात तीन बारह ही हो गया चार, तो अट्ठाईस, अट्ठाईस और चार बत्तीस और पाँच सैंतीस, सैंतीस आ गया ओके। तो मतलब इसमें जो आपको पूरे नंबर्स दिए गए हैं उसमें आपको सिर्फ नंबर के जो डिजिट्स हैं उनका सम करना है। यहाँ पे आप देखें टू फाइव ज़ीरो थ्री, दो और पाँच सात तीन दस और तीन तेरह और सात बीस और छः छब्बीस, छब्बीस हो गया, ठीक है। डिजिट्स का सम हो गया यहाँ पे तीन तीन छः सात तेरह और चार सत्रह और सात चौबीस, सत्रह और सात चौबीस मतलब चौबीस, मतलब ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आप देखें ये है पाँच से आप पहुँचे पचहत्तर तक। अब एक चीज़ आपको समझ में आई होगी कि पाँच का जो स्क्वायर होता है वो होता है पच्चीस और उसका आपने मल्टीप्लाई करा थ्री से, तो जो सीरीज़ है आपकी वो है आपका ए का स्क्वायर, फिर आपने इंटू कर दिया थ्री से। नेक्स्ट आप पहुँचे छः से आप पहुँचे छत्तीस तक, लेकिन सिर्फ यहाँ पे स्क्वायर करा है इंटू थ्री नहीं हुआ है तो ये नहीं हो सकता। आठ का स्क्वायर होता है sixty four, sixty four into three one ninety two, ये पॉसिबल है। नाइन का स्क्वायर होता है eighty one, eighty one into three होता है टू फोर्टी थ्री, ये नहीं हो सकता। सेवन का square forty nine, one forty seven, ये नहीं हो सकता। तो जो आपका एक ऑप्शन निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है ऑप्शन नंबर बी, ये होगा आपका सही आंसर। अब इसमें अगर आप देखें नंबर सीरीज़ का है क्वेश्चन, जिसमें आप 58 से पहुँचे हैं 59 तक, मतलब पहले प्लस का वन हुआ, 58 से आप पहुँचे 51 तक, माइनस का एट हुआ, 51 से आप पहुँचे 78 तक तो प्लस का 27 हुआ, 78 से आप पहुँचे 14 तक तो ये हुआ माइनस का 64, मतलब प्लस माइनस प्लस माइनस। तो नेक्स्ट वाला जो होगा टर्म उसमें डेफिनेटली होगा प्लस, लेकिन क्या प्लस होगा? अब एक चीज़ अगर आप ध्यान से देखें तो ये कुछ नहीं है, ये सिर्फ क्यूब है, ये एक का क्यूब है, ये दो का है, ये तीन का है, ये चार का है। तो जो नेक्स्ट नंबर होगा वो होगा आपका पाँच का क्यूब। पाँच का क्यूब मतलब 125, और हम उसमें करेंगे प्लस, तो 125 प्लस आपने करा चौदह, तो यह है आपके पास one thirty nine. One thirty nine मतलब option number C. Okay, next आपने देखा यहाँ पे जो आपको टर्म पूछा गया है वो यहाँ पे बीच वाला, तो सीरीज़ आप शुरू करेंगे लास्ट से आप निकालेंगे डिफरेंस। ये पहले आया आपके पास ट्वेंटी नाइन, ठीक है, फिर आया आपके पास ट्वेंटी थ्री, फिर ninety seven minus seventy eight, तो ये होगा आपके पास सत्तर में से नौ, उन्नीस, उन्नीस के बाद आया सत्रह। अब आप निकालेंगे डिफरेंस, यहाँ पे पहले आया छः, फिर आया चार, फिर आया दो, छः चार दो, फिर आएगा डिफरेंस ज़ीरो, नहीं ज़ीरो आएगा, क्या आएगा, एक सेकेंड। इसमें जो हमें चीज़ समझने वाली है कि इसमें हम कॉमन डिफरेंस तो हमने निकाल लिया, लेकिन डिफरेंस निकालने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि इसमें जो सीरीज़ चल रही है वो है प्राइम नंबर वाली सीरीज़। उनतीस से आप गए तेईस पे, तेईस से आप गए उन्नीस पे, उन्नीस से आप गए सत्रह पे। अब सत्रह के पहले वाला जो प्राइम नंबर होता है वो क्या होता है, सत्रह, सोलह, पंद्रह, चौदह, तेरह, तेरह होता है यहाँ पे प्राइम नंबर। तो इकसठ में से आप करेंगे माइनस तेरह, तो ये हो जाएगा आपके पास फोर्टी एट। अब फोर्टी एट के, आ, अब यहाँ पे हमने निकाला तेरह, अब तेरह के पहले वाला जो प्राइम नंबर होता है वो होता है ग्यारह, तो फोर्टी एट माइनस करा आपने इलेवन, तो आप पहुँचे थर्टी सेवन तक। थर्टी सेवन मतलब ये वाला नंबर। तो जो आपने लॉजिक पकड़ा वो था कि इसमें आपको डिफरेंस निकालना है प्राइम नंबर्स का, तो जो आपके पास सही आंसर निकल के आया वो था फोर्टी एट। ओके, अब इसमें अगर आप देखें तो नौ और छः होता है आपका पंद्रह, पंद्रह इंटू तीन। ओके, इसमें भी लॉजिक वही है, ए प्लस बी इंटू में आपको करना है ए माइनस बी। अब ए माइनस बी, अब इसका लॉजिक मैंने आपको बता दिया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर आपको सॉल्व करके आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है।
ओके, इसमें आपको कोडिंग DECODING का है क्वेश्चन, इसमें आपको कोड निकालना है शी का। ठीक है, जैसे ही आपने देखा शी, तो आपने देखा फर्स्ट वाला इसमें she was working, तो मतलब शी का कोड डेफिनेटली 592 में से कुछ है। अब 592 जैसे ही आपने देखा तो 8 आपका चला गया। ठीक है, नेक्स्ट आपने देखा I was curious, इसमें शी नहीं है, मतलब 267 में से कुछ भी शी का कोड नहीं हो सकता। अब इसमें 2 भी चला गया। नेक्स्ट आपने देखा she is curious में शी है, ठीक है। अब अगर आप इसमें एक चीज़ ध्यान से देखें तो यहाँ पे शी है, she was working, और यहाँ पे she is curious. इन दोनों इक्वेशन में सिर्फ she common है, तो 592 और 987, तो इसमें 99 कॉमन आया, तो जो शी का आपके पास कोड निकल के आया वो है 9। हम्म, 9 हो गया आपका शी का कोड, क्योंकि इसमें जो आ, हाँ ठीक है, ये हमने दो एलिमिनेट कर दिए थे, बाकी बचा यहाँ पे, तो इसमें हमने निकाल दिया कॉमन टर्म, तो वो निकल के आपके पास 9। ओके, अब ये है आपके पास एक कोडिंग DECODING का क्वेश्चन जिसमें आपसे कोड पूछा गया है टेस्टी स्वीट का। अब टेस्टी स्वीट जैसे ही आपने देखा तो आपने देखा कि टेस्टी यहाँ पर भी है, स्वीट यहाँ पर है, it eight dish, ये वाला जो टर्म है इसमें ना तो टेस्टी है ना स्वीट है, मतलब इसके जो भी टर्म्स होंगे वो हमारे आंसर में नहीं होंगे। अब हम देखते हैं कि it ate dish is written as R D P. R D P में आर यहाँ पर है, डी यहाँ पर है, और आर डी पी में ये नहीं है, ये नहीं है, ठीक है। तो हमारे दो ऑप्शन इसमें से चले गए। अब हम कोड निकालते हैं टेस्टी और स्वीट का। अब हमने यहाँ पे निकाला डिश is tasty और it is sweet, dish is और इज़, तो इसमें हमारा इज़ का कोड निकल के जाएगा L K D L K D, तो आपका जो के है कोड वो निकल के आया आपके पास इसका, और इज़ हमसे पूछा नहीं गया है, तो ये हम ये वाला ऑप्शन भी हटा देंगे क्योंकि के एम का कोड है इज़, लेकिन इसका कोड हमसे पूछा नहीं गया है, तो ये ऑप्शन भी चला गया। तो सिर्फ आपके पास जो एक ऑप्शन बचा वो था ऑप्शन नंबर 1, मतलब सैम और लैम। तो जो आपका टेस्टी स्वीट है इसका हमने पूरा कोड नहीं निकाला, सिर्फ हमने ऑप्शन एलिमिनेशन का यूज़ करा और उस तरीके से हमने तीन ऑप्शन को हटा के एक ऑप्शन को सही आंसर लगा दिया। अब अगर आप देखें तो ये है आपका 14 का कोड है 588। अब अगर आप ध्यान से देखें तो 14 का स्क्वायर होता है 196, फिर आपने मल्टीप्लाई कर दिए 3 से, मतलब इसमें क्या हो रहा है, पहले आपने नंबर का स्क्वायर करा फिर इसका मल्टीप्लाई कर दिए 3 से। अब हम देखते हैं कि कौन सा कोड इसमें हो रहा है मैच। 20 का स्क्वायर होता है चालीस इंटू थ्री बारह सौ नहीं हो सकता, बारह का एक सौ चौवालीस इंटू थ्री ये नहीं हो सकता, अठारह का होता है तीन सौ चौबीस इंटू थ्री हाँ ये हो सकता है, ग्यारह का एक सौ इक्कीस इंटू थ्री थ्री सिक्सटी थ्री ये भी नहीं हो सकता। तो सिर्फ आपका जो लॉजिक हुआ सेटिस्फाई वो हुआ ऑप्शन नंबर 3 में, तो ये हो जाएगा आपका सही आंसर। अब इसमें अगर आप देखें पास पास में है नंबर तो हम निकालेंगे डिफरेंस। पहले डिफरेंस आया माइनस का 3 करा आपने, फिर प्लस का 6 करा, फिर माइनस का 9 करा, नहीं सॉरी माइनस की सीरीज़ चल रही है पूरी। ओके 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 तो ये हुआ आपका माइनस का तीन छः नौ बारह। नेक्स्ट जो आपका टर्म होगा उसमें करेंगे माइनस का फिफ्टीन, मतलब थर्टी फाइव माइनस फिफ्टीन, तो आप पहुँचेंगे ट्वेंटी तक। काफ़ी ईजी क्वेश्चन था। अब आप देखें कि आपको पास पास में है नंबर, तो इसमें हम निकालेंगे डिफरेंस। चौबीस से आपके पच्चीस पे तो आया एक, पच्चीस से तैंतीस में तो आप गए आठ, तैंतीस से साठ में गए आप गए सत्ताईस। अब सिर्फ ये तीन नंबर देख के आपको समझ में आ जाएगा कि इसमें हम नंबर्स का क्यूब कर रहे हैं। यहाँ पे हुआ एक का क्यूब, यहाँ पे दो का क्यूब, यहाँ पे तीन का क्यूब। तो नेक्स्ट जो होगा आपका टर्म उसमें हम करेंगे चार का क्यूब, मतलब चौंसठ। सिक्सटी प्लस चौंसठ होगा आपका one twenty four. One twenty four से हमारा जो नेक्स्ट टर्म होगा उसमें हम करेंगे ऐड पाँच का क्यूब, मतलब एक सौ पच्चीस, तो आप पहुँचेंगे टू फोर्टी नाइन तक। तो ये हमारा लॉजिक हो गया सही। तो जो हमारा सही आंसर निकल के आया वो था सिक्सटी प्लस फोर का क्यूब, मतलब one twenty four. Okay, next आपसे जो कोड पूछा गया है वो पूछा गया है डू का, ठीक है। Then what will be the code for the word do. अब यहाँ पे अगर आप देखें तो do it fast का कोड है चामोगा, मतलब आपका आंसर में चामोगा डेफिनेटली होगा, चामोगा में से कोई एक आपका आंसर होगा। अब चामोगा हो गया, एन ओ पी यहाँ पे चला गया। अब हम देखते हैं कि पहला क्या है आपका fast and furious. Fast and furious से C O M O J O, C O M O J O में से एम ओ चला गया, क्योंकि हमसे पूछे गए फास्ट एंड फ्यूरियस, लेकिन हमसे कोड पूछे गए डू का, डू इसमें नहीं है तो वो डेफिनेटली इन तीनों में से कुछ भी नहीं हो सकता। अब नेक्स्ट जो है आपका वो है she did it. She did it का है गा ला नोप, गा ला नोप में से गा यहाँ पे है तो ये भी चला गया, क्योंकि she did it में डू नहीं है तो ये भी चला गया। तो सिर्फ जो आपका एक ऑप्शन हुआ था वो था सी एच ए, ये हो जाएगा आपका सही आंसर। अब इस तरीके के क्वेश्चन मैंने आपको बहुत तरीके बता दिए हैं कि आपको सिर्फ ऑप्शन एलिमिनेशन का यूज़ करने से ये क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है। नेक्स्ट आपने देखा ये है क्वेश्चन, तीन से आप पहुँचे बारह तक, तो क्लियरली आपको जो लॉजिक समझ में आएगा वो आएगा इंटू फोर कर सकते हैं आप, लेकिन अगर आप नेक्स्ट वाला देखेंगे तो बारह से आप पहुँचे अट्ठावन तक, तो ये होगा इंटू फोर प्लस फोर। लेकिन अगर आप ऊपर वाला देखें ये, तो आप इसमें इंटू फोर की जगह इंटू थ्री प्लस थ्री भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इंटू फोर प्लस फोर हो गया। नेक्स्ट आप फिफ्टी टू से वन फिफ्टी नाइन तक पहुँचेंगे तो आप इंटू थ्री प्लस थ्री करेंगे। तो इस तरीके से मुझे समझ में आया कि इस वाले में भी यही लॉजिक होगा। नेक्स्ट आपका हो जाएगा इंटू फोर प्लस फोर, मतलब one fifty nine into four होगा आपका six thirty six, six thirty six plus four हो जाएगा आपका सिक्स फोर्टी। नेक्स्ट होगा आपका into three plus three, into three होता है आपका अठारह सौ और one nine two zero, one nine two zero three, one nine two three, one nine two three, ये हो जाएगा आपका सही आंसर, ठीक है। लॉजिक क्या था, into three plus three into four plus four, into three plus three into four plus four, तो नेक्स्ट हो जाएगा इंटू थ्री प्लस थ्री।
नेक्स्ट क्वेश्चन में जो आपसे कोड पूछा गया है वो है आई बॉट देम का, ठीक है। आई बॉट देम मतलब इसमें तीन नंबर्स होंगे कॉमन। I bought them जैसे ही आपने देखा तो आपने देखा कि इसमें है we like them, ठीक है, I like chocolates, ठीक है, we bought chocolates, ठीक है, इसमें एक हो गया, we like them हो गया, ठीक है। अब इसमें से तीनों में एक एक है, तो ये काफ़ी एक मैं अच्छा क्वेश्चन कहूँगा। अगर इसमें सबसे पहले आप देखें तो इसमें है I like chocolates, मतलब इसमें आई तो कॉमन होगा, मतलब nine five eight, nine five eight में से कुछ भी जो एक है वो होगा आई का फैक्टर। अब इसमें अगर हम देखें नाइन फाइव एट इसमें भी है, हाँ, लेकिन इसमें अगर आप एक चीज़ देखें तो आई बॉट देम में से यहाँ पे सिर्फ आई कॉमन है, मतलब हमारा जो आंसर होगा उसमें नाइन फाइव एट में से सिर्फ एक नंबर होना चाहिए, ठीक है। अब आपको समझ में आया कि एक नंबर क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पे है आई बॉट देम और यहाँ पे है I like chocolates, मतलब इन तीनों में सिर्फ एक अल्फ़ाबेट है कॉमन आई, तो जो हमारा आंसर होगा उसमें नाइन फाइव एट में से सिर्फ एक नंबर होगा कॉमन। अब नाइन फाइव एट में से यहाँ पे है सिर्फ नाइन, तो ये हमारा आंसर हो सकता है। यहाँ पे हो गया नाइन फाइव, दो नंबर आ गए तो ये नहीं हो सकता। यहाँ पे भी हो गया नाइन फाइव, तो ये भी नहीं हो सकता। यहाँ पे आ गया टू फाइव वन, यहाँ पे है फाइव, तो ये हमारा आंसर हो सकता है। अब हमने कितने स्मार्ट तरीके से इस ऑप्शन को हटा दिया, इस ऑप्शन को हटा दिया। अब हमारे पास दो ऑप्शन बचते हैं, टू फाइव वन और नाइन थ्री सिक्स। अब हमें इसमें से निकालते हैं बॉट को, हम देखते हैं बॉट कहाँ पर है। We bought chocolates, ये आपका वन फाइव थ्री। अब इसमें अगर आप ध्यान से देखें तो फर्स्ट वाले में और सेकंड वाले में फाइव फाइव है कॉमन, और यहाँ पे चॉकलेट्स हैं और यहाँ पे चॉकलेट्स हैं, तो मतलब जो आपके पास फाइव है उसका कोड हो गया चॉकलेट। फाइव का कोड जैसे ही आपने निकाला चॉकलेट, आपने देखा option number D, option number D में है आपके पास फाइव, लेकिन हमें आंसर में तो हमारे पास चॉकलेट पूछा ही नहीं है, तो आपका ये वाला ऑप्शन भी चला जाएगा। तो ये कैंसिल हुआ, तो सिर्फ जो आपके पास एक ऑप्शन बचा वो बचा ऑप्शन नंबर वन, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। अब आप देखें कि ये वाला क्वेश्चन अगर आप पूरे कोड्स निकालते तो आपको दो से तीन मिनट का समय लग सकता था, लेकिन अगर आप इस तरीके से करेंगे तो क्लियरली आप तीस से चालीस सेकंड में ईजिली इसको सॉल्व कर पाएंगे। ओके, नेक्स्ट है आपका चौदह से चौदह छब्बीस से आप पहुँचे एक सौ बयासी तक, और चौबीस और सोलह से आप पहुँचे वन नाइन्टी टू तक। अब इसमें अगर आप देखें कि चौदह इंटू आप अगर छब्बीस करते हैं हम्म, अगर आप छब्बीस इंटू आठ करते हैं, अच्छा सोलह इंटू बारह, ओके। इसमें है आपका वही लॉजिक है, B into A divided by two, तो ये हो जाएगा पास छब्बीस इंटू चौदह डिवाइडेड बाई टू, तो ये हो जाएगा छब्बीस इंटू सात, छब्बीस इंटू सात होता है आपका वन एट्टी टू, ठीक है। नेक्स्ट आपने देखा आ, ये आपके पास चौबीस इंटू सोलह डिवाइडेड बाई टू, तो ये हो गया चौबीस इंटू आठ, चौबीस इंटू आठ होता है आपके पास वन नाइन्टी टू। नेक्स्ट आपने देखा बाईस, तो ये हो गया आपके पास बाईस into x divided by two is equal to one eighty seven, तो ये गया ग्यारह, one eighty seven divided by ग्यारह है आपके पास, आपके पास सत्रह, तो सत्रह हो गया आपका सही आंसर। लॉजिक कहता है इसमें A into B divided by two, simple. Okay, next है आपका सत्रह पंद्रह फोर्टी नाइन, ओके। अब इसमें आपको टर्म यहाँ पे दिया गया है, तो लॉजिक इस डायरेक्शन में भी हो सकता है और इस डायरेक्शन में भी हो सकता है, लेकिन अगर हम इस डायरेक्शन में देखें तो पंद्रह और चौबीस आपके पास आएगा थर्टी नाइन, ट्वेंटी नाइन नहीं हो सकता, ये हो सकता है सत्रह पंद्रह फोर्टी नाइन, सत्रह तो चौंतीस, हाँ ओके, ए बी सी। अब इसका लॉजिक भी काफ़ी अच्छा लॉजिक मैं कहूँगा, क्योंकि इसमें क्या है ए इंटू टू, मतलब ए का आपने कर दिया डबल, फिर आपने उसमें जोड़ा बी, तो जैसे आप देखिए पहले था यहाँ पे सत्रह, सत्रह इंटू दो हुआ आपके पास thirty four, thirty four plus fifteen, तो आप पहुँचे फोर्टी नाइन तक। नेक्स्ट आप देखें ये forty one, forty one into two हो गया आपके पास एट्टी टू, एट्टी टू में आपने जोड़ा चौबीस, तो ये हो गया सिक्स, और ये हुआ आपके पास वन ज़ीरो सिक्स। अब सिमिलरली अगर आप यहाँ ये वाला देखें तो इसमें आप कुछ भी आपका नंबर होगा उसमें आप मल्टीप्लाई करेंगे टू का, प्लस करेंगे ट्वेंटी नाइन, तो आप पहुँचेंगे एट्टी फाइव तक। एट्टी फाइव माइनस आपने करा ट्वेंटी नाइन, तो ये आया आपके पास सिक्स, और ये आया seven minus three fifty six, तो फिफ्टी सिक्स का आप, आप कर देंगे हाफ, तो आप पहुँचेंगे ट्वेंटी एट तक, तो ट्वेंटी एट होगा यहाँ पे सही आंसर, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आपने देखा कि आठ एक सौ पच्चीस, ठीक है, ओके। हम्म, अब इसमें अगर आप एक चीज़ ध्यान से देखें कि जो ऊपर वाले तीनों टर्म हैं ये आपको परफेक्ट क्यूब टर्म दिए गए हैं, तो उसका पहले हम क्यूब रूट निकाल लेते हैं। ये होगा पाँच, ये होगा दो और ये होगा चार। अब अगर आप ध्यान से देखें तो ये था सत्ताईस इंटू पाँच हुआ आपके पास एक सौ पैंतीस, बहत्तर इंटू चार हुआ टू एट्टी एट, और यहाँ पे हो गया पास पचपन इंटू दो, तो ये हो जाएगा एक सौ दस।
अब इसमें अगर आपको कुछ लॉजिक समझ में नहीं भी आता है तो आप अगर एक चीज़ ध्यान से देखें कि जो आपका ये वाला है नंबर नीचे 135 वो इसका मल्टीपल है। 27 का मल्टीपल हुआ 135, बहत्तर का मल्टीपल हुआ 288। क्योंकि अब अगर आप देखें तो यहाँ पे है 55, तो जो आपका होगा यहाँ पे नंबर वो डेफिनेटली 55 का मल्टीपल होगा। अब 55 का मल्टीपल एक सौ चौवालीस नहीं होता, 208 नहीं होता, एक सौ बानवे नहीं होता, 110 हो जाएगा आपका सही आंसर। और अगर आप इसका क्यूब रूट का लॉजिक पकड़ लेते हैं तो वो तो बहुत अच्छी बात है। ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन, 160 से आप गए 183 तक, तो डिफरेंस आया 23। ट्वेंटी थ्री के बाद ये हुआ 17 और 13, ये हुआ 30, ठीक है। 30 के बाद आया आपके पास वन थर्टी, ये हुआ थर्टी सेवन टू थर्टी नाइन, थर्टी नाइन के बाद आया आपके पास डिफरेंस 51। अब हम निकालते हैं कॉमन डिफरेंस। कॉमन डिफरेंस आया आपके पास पहले 7, फिर आया आपके पास 9, फिर आया आपके पास 12। तो पहले अब इसमें भी हम निकालेंगे डिफरेंस, ये था पहले 2 का, फिर ये था 3 का, फिर नेक्स्ट आएगा आपके पास 4 का, मतलब यहाँ पे नंबर होगा 16, फिर यहाँ पे हम जोड़ेंगे 16 तो ये हो जाएगा 67, मतलब 303 प्लस 67। नहीं नहीं ये भी सही शायद मैच नहीं कर रहा है, एक सेकेंड। यहाँ पे है आपका 2 से हम गए 3 पे, ठीक है, 3 से 4 पे, 4 के बाद हम जाएंगे 5 पे, 5 पे हम गए तो नहीं, हमने यहाँ पे निकाला था 4 निकाला था तो ये आया था 16, 16 से हम गए 67 पर, तो ये आएगा तीन सौ तीन प्लस सिक्सटी मतलब 370। तो 370 होना चाहिए यहाँ पे सही आंसर, जो कि मुझे लगता है कि इनमें से सारे ऑप्शंस गलत हैं। अगर इसके अलावा आपको कोई और लॉजिक लगता है तो वो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप 2 3 यहाँ पे आप ई वन प्राइम नंबर भी ले सकते हैं, 2 3 के बाद आएगा 5, तो 5 जैसे ही आपने लिया तो 12 और 5 हो जाएगा 17, 17 और 51 हो जाएगा 68, 68 आप करेंगे तो आएगा 371, उससे भी नहीं हो रहा, ठीक है। तो मतलब जो सही आंसर मुझे लग रहा है वो डेफिनेटली इस क्वेश्चन में मेंशन्ड नहीं है, तो या फिर आपको अगर इसमें कोई और लॉजिक लगता है तो वो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, प्लीज़ इस वीडियो को जितना हो सकता है उतना शेयर करें, क्योंकि रीजनिंग के अभी तक यूट्यूब पर पूरे सॉल्यूशंस अवेलेबल नहीं है। मैं सिर्फ अकेला ऐसा पर्सन हूँ जिसने यूट्यूब पर पूरे सॉल्यूशंस सीपीओ के करवाए हैं। तो जितना हो सकता है शेयर करें एंड प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.